नमस्कार दोस्तों एजुपार की यूट्यूब चैनल में आपका एक बड़ी फिर से सवागत है और आज हम आप लोगों के लिए लेकर हैं स्पोर्ट सेक्शन से पूछे जाने वाले टॉप हंड्रेड क्वेश्चन्स जी हाँ इस वीडियो में हम कवर करेंगे पूरे सौ क्वेश्चन्स जो की बहुत-बहुत जरूरी है हर एक्जैम में पूछे जा चुके हैं और आगे भी पूछे जाने की पूरी-पूरी संभावना है अगर आप ये चैनल पहली बार विजिट कर रहे हैं तो सबसे पहले सब सबस्क्राइब कीजिए और जो साइड में बेल आइकन देख रहा है उसको दबा दीजिए जो घंटा आपको देख रहा है उससे क्या होगा आपको सबसे पहले अपडेट पहुंच जाएगी आपके पस नॉटिफिकेशन के दुवारा और आप वीडियो सबसे पहले देख पहेंगे तो ऐसा करने के बाद आप लोग वीडियो देख सकते हैं तो चलिए बिना किसी देर के स्टार्ट करते हैं क्वेशन नंबर पहला होकी में पैनल्टी स्ट्रोक कितनी दूरी से मारा जाता है तो ऑप्शन चार आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहे हैं ऑप्शन ए 8 गज, B 10 गज, C 11 गज या 12 गज तो दूस्तों ऑप्शन ओप्शन का सही आपको स्टार्ट की दूर्री से पैनल्टी स्ट्रोक मारे जाता होकी जो गेम है Q किस खेल से संबंदित है Q Q mean Q के कई सारे option होते Q mean line होती है तो basically यहां पर तो जो कतार बोलते हैं उसे Q बोलेंगे तो जो बिलियर्ड्स गेम है उसमें Q उससे संबंदित है तो option D का सही आंसर हो जाएगा गोल किस प्रिसिद भारती आहोकी किलाड़ी की आत्मकता है तो जो गोल है वो टैनिस से संबंदित है और दरसल एक question गलत है तो यह question पर ध्यान नहीं देंगे question number fourth देखते हैं गगन नारंग किस रूप में प्रिसिद है option number a motor car racer b cricketer c air rifle shooter या d football तो जो गगन नारंग है वो air rifle shooter है option C का right answer हो जाएगा question number five निमलिकित में से कौन सा देश अंतर राष्टे cricket नहीं खेलता तो रूस जो है वो अंतर राष्टे cricket नहीं खेलता या आप बहुत से बच्चों को पता होगा option A इसका सही आंसर है question number six निमलिकित में से कौन सा देश अंतर राष्टे cricket नहीं खेलता तो option A, इसका सही अंसर है, जापान भी क्रिकेट नहीं खेलता है international, question number 7, किस खलाडी का उपनाम डेनिस देमीनोस है, तो option A, आंद्रे अगासी, ये कोई थोड़ा आठपटा सा हो गया, बट इसका answer A है, question number 8, परिमारजन नेगी ने निमिनलिकित में से कौन से खेल में विशिष्टा दिखाई है, तो option A, बिलियर्ड, B, तहरा की, C, शतरंज, या D, भारत तो तोलन, तो option C, कसे ये answer है, शतरंज जो गेम उसमें विशिष्टा दिखाई है, परिमारजन नेगी ने, option, sorry, question number 9, शन्मुगन वेंक टेश, निमिनलिकित खेलों में से किस एक के उत्करष्ट खिलाडी है, तो option C है, option C, मतलब football, इसका right answer है, football के खिलाडी है, question number 10, परिशिद गोल्फ विजैस सिंग, परिशिद गोल्फ खिलाडी, विजैस सिंग, निमिनलिकित देशों में से किस स संबन देते हैं, तो option A, इसका right answer है, फिली से संबन देते है, question number 11, शैयाली गोखले का संबन निमिनलिकित में से किसी किस खेल से है, तो option A, आपके सामने है, लॉन टैनिस, या B, बैडमिन्टन, C, गोल्फ एर डी, शेतरंज, तो option D, इसका right answer है, शेतरंज से related है, question number 12, विज पिरसिद, टैनिस, खिलाडी, राफेल, नाडाल, निमिनलिकित में से किस देश से है, तो स्पेन से है, राफेल, नाडाल, option 20 का सही answer हो जाएगा, question number 13, निमिनलिकित में से कौन एक गोल्फ खिलाडी है, जो अंतर राश्टिय आयोजन में भारत का प्रतिने दित्व करता है, तो जीव मिलका सिंग जो है, वो अंतर राश्टिय है, आयोजन में भारत का प्रतिने दित्व करता है, option C, इसका राइट अंसर हो जाएगा, question number 14, ओल्मिनलिकित में से कौन से अंतर राश्टिय टैनिस खेल प्रतियोग तक घास के मैदान पर खेली जाती है, question number 16, तो जो विम्बलड डन होता है, वो घास के मैदान पर खेली जाती है, option C, इसका राइट अंसर है, question number 16, सुल्तान अजलान शाह होकी टूर्नमेंट का आयोजन कौन सा देश करता है, तो जो मलेशिया है, वो इस आंदोलन का आयोजन करता है, टूर्नमेंट का आयोजन करत होता है, तो मलेशिया इसका सही आंसर हो जाएगा, option B, question number 17, निम्लिकित में से वह पहला भारतिया खिलाडी कौन था, जिसने अंतर राष्ट्रे टेस्ट मैच हैटरिक की, तो हरवजन सिंग इसका सही आंसर, option C, इसका राइट अंसर हो जाएगा, question number 18, 2014 के राष्ट्र मंडल खेल निम्लिकित में से किस देश में आयोजित किये गए, तो option C, Scotland, इसका सही आंसर है, Scotland में आयोजित किये गए थे, question number 19, निम्लिकित में से किस खेल को ओलम्पिक में शामिल नहीं किया गया है, क्रिकिट को ओलम्पिक में शामिल नहीं किया गया है, काफी international level है, मतलब क्रिक किस कप ट्रॉफी कप या ट्रॉफी का संबंद हह Fuky के खेल से है तो सि आगा कान कप इसका राइट आंसर है वैक्वा के ऍटफ डॉइटी टू कि सॉर्अरी निम्न मेंसे किस शब्द का संबंद gekत के क्षेल से है जो नो बौल होती है वह आहाप को पता है क्रिक्ट में होती है और तो घहीं होती ही नहीं है तो आप्शिन में सबसे अलग ऑप्शिन डी ही है तो आप्शिन डीस का रहे अंसर आपको लोगों बहुत सारे लोगों पता भी होगा कुछ नमर्ट 23 निमलखित में से किश पद का संबंद फुटबॉल के खेल से नहीं है तो डेट बॉल नहीं भी बैक पास सी कॉर्णर के या डी मैडन ओवर ओवर होता है क्रिकेट में ओवर फुटबॉल में तो होता ही नहीं है तो आप्शिन डीस का रहे अंसर हो जाएगा प्शिन ड्वार आइसीसी द्वारा निम्न में से किस क्रिकेटर को बीश्वी सतावदी का क्रिकेटर घोशित किया गया तो कपिल देव को किया गया था ओप्शिन बी राइट आंसर माउंट एवरेस्ट की चोटी पर चड़ने वाली सबसे अधिक आयो की भारतिय महीला है तो प्रेम लेता अगरवाल है जो वो भारत की सबसे अधिक उमर वाली महीला है जो एवरेस्ट पर चड़ी थी ऑप्शिन नम्बर बी इसका राइट आंसर है नम्लिकित में से कौन सा खेल कूद के छेतर का जाना माना नाम है तो अंजली भागवात खेल कूद का जाना माना नाम है ऑप्शिन एज दा राइट आंसर कि उवप्शन है तो ऑप्शन न महीला होकि में भारत का बिद्धिन ने केकिकीक्ति सेबेस्टियन विटल ने किया था उप्शिन सी इसका राइट अंसर है क्रिक्ट में जब गेंद बल्ले बाज के बल्ले या शरीड कुछ हुए बिना गुजरने गुजरे तो समय लिये गई रन को क्या कहते हैं तो उसको बाई बोलते हैं और प्शन नंबर सी सका राइट अंसर है क्वेश्टन नंबर 33 यूरो कप किस खेल से संबंदित है तो फुटबॉल से संबंदित है यूरो कप आप लोगों को पता होगा कुछ लोगों को कुछ नंबर 34 भारत का फ्लाइंग सिक किसे का जाता है तो निमलिखित में से कौन बैड्मिंटन का खिलाडी नहीं है तो नरीश गुमार जो है वो बैड मेंटन का खिलाडी नहीं है क्वेशन नमर 37 निमलिखित में से कौन फॉर्म Alabama से संबंदित है फॉन यान गरती का जाुंट न मच्योल से संबंदित है Q39, क्रिकिट के खेल में पॉपिंग क्रीज की माप होती है तो option B, इसका right answer है चार फुट की माप होती है Actually, पॉपिंग क्रीज की माप Option B, इसका से answer है Q40, राधा मोहन कप का संबंद किस खेल से है तो पोलो जो गेम है उस खेल से राधा कप का संबंद है Q41, इंगलेंड वे और ऑस्टेलिया के बीच होने वाली टेस्ट मैचों की श्रिंकला को क्या कहा जाता है Asage बोला जाता है Option D, इसका right answer है Q42, निमलिखित में से कौन सी तेराकी की शेली नहीं है तो जो फर्स्ट टोक है वो तेराकी की शेली नहीं है Option C, इसका right answer है Question number 43, अभी लिखित प्रतम ओलंपिक खेल कब आयोजित हुए थे तो 776 इसवी पूर्व में आयोजित हो गए थे बहुत बहुत पहले आयोजित हो चुके थे तो Option B, इसका right answer है Question number 44, किश वर्स भारत ने ओलंपिक खेलों में होकी का पहला स्वर्ण पदक जीता 1928 में होकी का पहला स्वर्ण पदक जीता था भारत ने Option B, इसका सही answer है Question number 45, दो ग्रीश मकालीन ओलंपिक खेलों के माध्यम के मध्या कितने वर्षों का अंतर होता है तो चार वर्षों का अंतर होता है Option C, इसका सही answer है Question number 46, निमलिकित में से कौन एक टैनिस खेलाडी नहीं है Option D, रिकी पॉंटिंग नहीं है जी टैनिस के खेलाडी क्योंकि वो क्रिकेट के खेलाडी है आब लोगों को पता होगा संतोस ट्रॉफी का संबंद किस खेल से है बैडमिंटन से संबंदित है संतोस खेल का संबंद Question number 48, वर्दमान ट्रॉफी किस से संबंदित है तो Option C, का सही answer है होकी से संबंदित है इस वीडियो में आज 50 कोशेन नहीं है वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद अगर आपने आपको और भी पिछली वीडियो जैसे जीके की 500 questions की series या computer की 250 questions की series देखनी है तो उसका link मैंने description में दे देना है वो आप description में जाके link पे click करें और बाकी की videos देख लें बाकी channel पे आप subscribe करें बिना नहीं जाना है और bell icon दबा देना है अगर video पसंद आई तो like कीजिए और कोई भी दिक्कत हो तो comment में share कीजिए आप हमें whatsapp भी कर सकते हैं हम अपना number drop कर देंगे comment section में आप किसी भी तरह की जानकारी चाहिए आपको या फिर कैसी भी videos का link चाहिए तो आप हमें एक बारी whatsapp message कर सकते है वीडियो देखने के लिए धन्यावाद channel को subscribe कर दीजे thank you so much have a good day